वाट इस अप मेरे दोस्तों मैं हूँ सचिन भाट और आप देख रहे हैं टेक्स 24 तो दोस्तों अगर अबिताक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या हो तो चैनल को जरूर जाके नीचे सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं सही ने टेक्स रिलेटेड वीडियो लाता र ग्लास देन यहां पर दोस्तों एक रियर कैमरा मिल जाएगा जो की है 13 मेगा पिक्सल का साथ में आपको एक यहां पर एलेडी फ्लैस मिलने वाली है देन यहां पर रियल मी की आपको ब्रेंडिंग मिल जाएगी देन नीचे लिखा हुआ है ओपो और इसेंबल इन इंडिया है दोस्तों तो अगर हम इसके राइड साइड में देखे तो यहांपे आपको एक वेक बटन मिलने वाला है देन अगर हम उसके ऊपर थोड़ा सा उसके थोड़ा सा उपर देखे तो वहाँ पर आपको 6 3 भी मिल जाएगा जोकी तीन Slots में आता है वह तीन Slots सपोट करता है SIM और एक SD card दोस्तों यहां पर अगर मैं राइट साइड में अगर देखू तो यहां पर आपको volume rockers मिल जाएंगे और दोस्तों चलिए हम इसके bottom में चेक कर लेते हैं तो bottom में आपको मिलने वाला है speaker grills देन यहां पर regular USB port और 3.5 mm का jack मिलने वाला है जो आप audio अपने earphones वगरा plugin कर सकते हो आए दोस्तों हम front में देख लेते हैं आपको 8 megapixel का camera मिलने वाला है जो इसकी screen है वो मिलने वाली है आपको full HD की और 6 inch इसकी screen की size है वो आपको यहां पर मिलने वाली है तो इस range में काफी अच्छा screen के साथ और display resolution के साथ यह आता है देन दोस्तों अगर मैं इसके specifications की बात करूँ तो यह device आता है तीन variants में यहाँ पर आपको 3 GB का RAM का variant मिल जाएगा जिसके साथ में आएगा 32 GB का storage variant जो आपको 4 GB का मिलेगा उसके साथ आएगा 64 GB का storage variant और जो 6 GB के साथ आएगा 128 GB का storage variant तो दोस्तों अगर मैं इसकी pricing के बात करो तो इसकी pricing जो start होती है वो 9,000 रुपे सबसे lowest जो variant है उसके लिए जो बीच वाला variant है जो 4 प्लस 64 GB storage के साथ आता है उसकी जो pricing रखी गई है वो रखी गई है 11,000 रुपे और जो दोस्तों सबसे जो high end variant कहा जा रहा है उसकी pricing है यहाँ पे इन्हों ने रखी हुई है 13,990 मतलब की लगभग 14,000 रुपे तो अगर मैं और specifications की बात करो तो हैं यह device run करता है Android 8.1 Oreo पे और इसमें आपको मैंने अल्रेड़ी बता दिया है कि Full HD का 6-inch display मिलेगा Diatek का Helio P60 processor इसमें जो cameras है उसमें आपको beautification के कुछ features मिलने वाले हैं जो की obvious सी बात है कि Oppo का brand है और इसमें beautification ना दे तो यह बात कुछ जंती नहीं है अगर मैं बैटरी की बात कुरें यह आपर 3410 mAh की बैटरी है और इसमें voltage support है और हाला कि आप इसके storage variants है इसको आप expand कर सकते हो already मैंने यह बता दिया है आपको तो दोस्तो मेरे हिसाब से overall यह device एक value for money device है लेकिन यहापर कुछ कमिया है जो यह पूरा कर सकते थे में भी नोंने उसको लेके कुछ compromise किये है मेरे हिसाब से इसमें जो इनका बैक है वो उसका fiber का बना हुआ है जो की feeling देता है glass वाली लेकिन यहापर एक metal का support नहीं है या फिर जो एक phone में मजबूत ही आईगी वो नहीं आएगी उससाब से और यहापर आपको rear में dual cameras भी नहीं दिये गए है at least यहापर front में आपको एक flash तो देना बनता था लेकिन flash भी नहीं दिया गया है then यहापर दोस्तो जो इसका camera है वो मेरे को मैं अपना personal experience के अगर बात करूँ है लेकिन अभी भी इस range में इतने powerful इतने specifications वाले device आपको नहीं मिलते तो मैं आपको एक और suggestion देने वाला हूँ कि अगर आप इस device को लेने वाले हैं अगर आपको पास 11,000 रोपे का budget है तो मैं आपको suggest करूँँगा कि हाँ storage और RAM में आपको हाँ पर upgrade मिलने वाला है realme 1 में कि आपको 11,000 रोपे में 4GB और 64GB का storage मिल जाएगा लेकिन Zenfone Max Pro में भी आपको लगबग same मिलेगा बट यहाँ पर आपको वो जो storage है और RAM है वहाँ पर एक थोड़ा सा कवी मिल जाएगी हाँ पर 3,000 और 32GB मिल जाएगा जो Asus Zenfone Max है उसमें और इसमें आपको 4GB और 64GB जाएगा बट मेरे हिसाब से अगर आप solid के लिए जाना चाते हो अच्छे camera के लिए जाना चाते हो trust के लिए एक brand trust होता है उसके उपर जाना चाते हो तो आप Asus का Zenfone Max Pro ले सकते हो 11,000 रोपे में इसको ना लेकर अगर इसके सबसे lowest वाले variant को अगर आप लेना चाते हो तो यह इसमें best है और devices इसके आगे टककर में नहीं है और MediaTek की जो performance भी होती है MediaTek के जो processor की performance होती है वो भी इतने trusted नहीं है इनके GPU इतने अच्छे इतना अच्छा support नहीं मिलता है इनके processor में GPU का तो maybe यहाँ पर कुछ अलग हो सकता है लेकिन Snapdragon 636 का जो processor है मैंने already use किया हुआ है तो उस हिसाब से वो काफी अच्छा games चला लेता है games तो यह भी चला लेगा लेकिन एक quality के उपर बहुत सारी हैं पर differences आ जाती है तो मेरे हिसाब से यह best device है Realme 1 बट हाँ अगर आप एक quality के लिए या improved camera के लिए जाना चाते हो तो इस device में थोड़ा सा compromise करोगे तो इस range में आपको Asus Zen 4 Max Pro भी मिल सकता है 11,000 रुपे में में जाला के लिए सकता है